सकता है।
इंजीनियर बनने के लिए लैंग्वेज की प्रोफिशिएंसी बहुत कम चाहिए और आईएएस बनने के लिए मेंस के आठ पेपर में इंग्लिश में लिखने में जान निकल जाती है, इतना मुश्किल होता है।
आप ये कह रहे हैं, आप हमारी बात को मान रहे हैं, लेकिन क्या संवैधानिक संस्था होने के नाते, जिसको बार बार हम कह रहे हैं कि यूपीएससी एक ऑटोनॉमस बॉडी है और जिस तरह से यूपीएससी ने फैसला लिया उस पर आज भी कायम है। अगर सरकार के इस जवाब को भी, पार्लियामेंट के जवाब को भी देखें तो उससे यही लगता है कि यूपीएससी ने जो सीसेट का स्टैंड लिया उस पर आज भी कायम है। तो सरकार की इस पूरी कवायद का कुछ अर्थ निकल रहा है।
मैं दो तीन बातें कहूँगा। संबित की लगभग सारी बातों से मैं असंतुष्ट हूँ, विरोध करूँगा हर बात का पॉइंट्स में।
हम्म
पहली बात वो ये कह रहे हैं कि लार्जर सेक्शन की प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया गया है, ये एकदम गलत बात है। लार्जर सेक्शन को दिक्कत आठ क्वेश्चन से नहीं थी, आठ क्वेश्चन केवल बीस नंबर के हैं।
हम्म
पैंतीस क्वेश्चन जो लगभग अस्सी नंबर के उनमें ट्रांसलेशन की दिक्कत है। ट्रांसलेशन की दिक्कत क्या होती है, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। आज के एग्जांपल लीजिए। विजय सिंह साहब जो यूपीएससी के मेंबर थे, सी सेट को लाने में उनकी भूमिका थी, आज उन्होंने एक स्टेटमेंट दी अखबार में, मैं आपको दो हिंदी में इंग्लिश में पढ़ के सुनाता हूँ।
हम्म हम्म
इंग्लिश में लिखा है, Mister Vijay Singh said the government succumbed succumbed to the goons lobby while saying that marks of the English comprehension paper in the preliminary exam should be excluded for merit or gradation.
सकम। hmm
इसका मतलब जो मैं समझ पा रहा हूँ वो ये है, उन्होंने कहा कि गुंडा लॉबी के सामने सरकार झुक गई, जबकि साथ में ये भी कहा कि इंग्लिश के नंबर नहीं जोड़ने चाहिए।
हम्म
इसका ट्रांसलेशन हिंदी के अखबार में, उसी अखबार में क्या, उसको सुन लीजिए। लिखा है, अंग्रेजी के मार्क्स को हटाकर गुंडों की लॉबी के सामने सरकार ने घुटने टेक दिए हैं। ये दिक्कत है। आज के ही अखबार में यूपीएससी के ही मेंबर की स्टेटमेंट इंग्लिश में क्या है और हिंदी में क्या है, एक ही अखबार में अलग अलग है। ऐसे क्वेश्चन से आप बच्चों से क्वेश्चन पूछते हैं prelims में, पैंतीस क्वेश्चन ऐसे आते हैं अस्सी नंबर के, उनके आंसर गलत हो जाते हैं, आंसर गलत होते हैं बाहर निकल जाते हैं। फिर आप कहते हैं हमने ग्रॉस इंटरेस्ट में, कॉमन इंटरेस्ट में ऐसा कर दिया।
नहीं, इस इस बेसिक प्रॉब्लम की जड़ क्या है, थोड़ा सा उसके ऊपर मैं न, मैं मैं नजर डालना चाहती हूँ दिव्य।
पहली बात, बेसिक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है। बेसिक प्रॉब्लम जी,
ये जो आप कह रहे हैं ना कि ये ऐसे सवाल होते हैं और इसकी वजह से प्रॉब्लम आती है, ये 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 पेपर है, अंग्रेजी का पेपर है, मेरे पास भी है।
पेपर है मेरे पास,
ये ये जो ये जो 20 नंबर हटाए गए हैं, जो कम, या जो जिसको मेरिट में ना जोड़ने की बात कही गई है, अंग्रेजी का जो कंपलसरी पेपर था उसका एक सवाल है।
उससे उतनी दिक्कत है ही नहीं।
ये सवाल को अगर मैं पढ़ दूं तो अंदाजा लग जाएगा लोगों को कि दरअसल किस स्टैंडर्ड के सवाल पूछे जा रहे हैं और क्यों नहीं आपके छात्र हल कर पा रहे हैं।
आप आप सवाल पढ़िएगा, लेकिन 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 उससे पहले उस उससे पहले एक बात को समझ लीजिए, इसके स्टैंडर्ड से कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ,
ये दसवीं क्लास के सवाल हैं, आसान सवाल है, इससे कोई दिक्कत नहीं है।
ये दसवीं से भी कम।
चलिए मान लिया, मेन एग्जाम में 300 नंबर का इंग्लिश का पेपर हमेशा से होता है, क्वालिफाइंग है।
हाँ हम्म हाँ,
जब वो होता ही है तो उसमें दिक्कत क्या थी, इसकी क्या ज़रूरत थी? अगर इसकी ज़रूरत थी तो साथ में आठ क्वेश्चन भारतीय भाषाओं के भी क्यों नहीं है, बराबर क्यों नहीं है? हम कहाँ कह रहे हैं ये तो तीन साल से नहीं नहीं ये ये पेपर तीन साल पहले आया है, तब पेपर था ही नहीं है वाला, ये तो पेपर अभी आया है 2011 में।
वो तो पहले भी नहीं होते थे, जब आपने एग्जाम दिया था तब भी नहीं होता था, जब आपने एग्जाम दिया था तब भी नहीं होता था। हाँ,
आपने 2011 में पहली बार कहा कि एक लैंग्वेज से सवाल पूछेंगे, बाकियों के नहीं पूछेंगे। भेदभाव की समस्या, इंग्लिश से कौन परेशान है? मान लीजिए कि एक गांव का बच्चा आठ में से एक सवाल गलत कर दे, एक तो गलत कर सकता है, एक सवाल गलत होने के ढाई नंबर कट गए और नेगेटिव मार्किंग के पॉइंट एट थ्री और कट गए, थ्री पॉइंट थ्री थ्री कट गए।
हम्म।
एक नंबर पे एक हज़ार लोग बाहर हो जाते हैं। तीन नंबर आप एक सवाल एक नंबर पे और एक सवाल गलत होने पे थ्री पॉइंट थ्री थ्री का नुकसान होता है उसको।
एक सवाल गलत होने पे। हाँ। हम्म।
ये कोई नहीं कह रहा कि मुश्किल पैसेज है, लेकिन जो पैसेज आपके लिए आसान है वो गाँव के बच्चे के लिए मुश्किल हो सकता है। आसानी का फैसला कौन करेगा?
नहीं, लेकिन बात यह है दिव्य कि अगर आप सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं, देश की सर्वोत्तम नौकरी में जाना चाहते हैं, तो आप अपने लिए क्या स्टैंडर्ड चाहते हैं?
अमृता, कोई कोई मना नहीं कर रहा। आप इंग्लिश मेंस में क्वालिफाइंग पेपर लेते हैं, लीजिए, लेते ही हैं।
हाँ।
हिंदी का भी होता है, रीजनल लैंग्वेज का भी होता है, इंग्लिश का भी होता है, इसमें दिक्कत क्या है? उसको टफ कर दीजिए।
हम्म।
आप पहले राउंड में ही prelims, एक मिनट, prelims के राउंड में ही आपने सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन को बाहर कर दिया।
सी सेट को इंट्रोड्यूस, हाँ।
यूपीएससी के मेंबर के एस चेलम, आज के अखबार में उनका लेख है हिंदू में, वो लिख रहे हैं कि सी सेट गलत है क्योंकि सेवेंटी परसेंट लोगों को, गाँव के लोगों को बाहर कर देता है। के एस चेलम का आर्टिकल है हिंदू में आज, उसको पढ़िए। इससे भी संतोष ना मिले,
सबसे बड़ी बात देखिए।
नहीं, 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 दिव्य, सवाल ये है कि आपको अगर लड़ाई लड़नी है तो आप उस व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई लड़िए जिस व्यवस्था ने हिंदी मीडियम की पढ़ाई को इतना कमजोर कर दिया कि एक वक्त में हिंदी मीडियम से पढ़ के टॉप करने वाले आईएएस ऑफिसर आज की स्थिति में वो कह रहे हैं, वो खुद मान रहे हैं कि आज हिंदी मीडियम का बच्चा इसको क्वालिफाई नहीं कर सकता क्योंकि उसकी पढ़ाई का स्टैंडर्ड ही वो नहीं है।
निगवेक अगर तो पढ़ाई का स्टैंडर्ड खराब करने की जिम्मेदारी
लेकिन, लेकिन बावजूद इसके, बावजूद इसके आप लोगों ने इसको इंट्रोड्यूस क्यों किया, मुझे ये बताइए, क्योंकि आज जिस तरह से हजारों लाखों बच्चे इसका विरोध कर रहे हैं, एक तरह से राजनीतिक मुद्दा बन चुका है ये।
जी जी। देखिए ऐसा है। जी जी।
आप या तमाम आप जैसे यूपीएससी को समर्थन देने वाले लोग फिर भी ये मान रहे हैं कि ये सी सैट का पैटर्न बिल्कुल ठीक है और हमारे देश के सिविल सेवा में आने वाले लोगों को इसको क्वालिफाई करना जरूरी है।
जी जी जी। जी मुझे मुझे मौका दीजिए बताता हूँ। जी जी। देखिए मैं हिंदी भाषी रहा हूँ हमेशा से और हिंदी में ही मैंने हाई स्कूल इंटर वगैरह किया था।
हाँ।
मेरी सारी संवेदनाएँ और संपत्ति हिंदी वालों के साथ हैं, लेकिन नीति बनाते समय दिल से नहीं दिमाग से काम लेना पड़ता है। तो इसलिए जब नीति बनाते थे, पहला सवाल ये था हमारे सामने कि ये जो सर्विसेज हैं, चाहे आईएएस हो, रेवेन्यू सर्विस है, रेलवेज है, ऑडिट अकाउंट्स है, फॉरेन सर्विस है, इन सब की कॉमन रिक्वायरमेंट क्या है, इनकी कॉमन रिक्वायरमेंट को देखते हुए ही इम्तहान हो सकता है। तो उस जब तक उस कमेटी ने ये सोच तय किया कि रिक्वायरमेंट ये है कि भाई एक तो उसका लॉजिकल कॉम्प्रिहेंशन होना चाहिए, उसको थोड़ी बहुत अंग्रेजी भी आना चाहिए, साथ ही साथ उसको नंबर्स के साथ फ्लेयर होना चाहिए। <coughs> क्योंकि अगर आप इनकम टैक्स में हैं, रेलवे अकाउंट्स में हैं, आईएएस में हैं, आपको यही पता नहीं है भाई कि इन्फ्लेशन में और रेट ऑफ इन्फ्लेशन में क्या अंतर है। आप ग्राफ से डील करेंगे, आप नंबर से डील करेंगे। <coughs> इसलिए ये तय किया गया कि भाई इसमें कंपलसरीली होना चाहिए कि हम 25-20 सवाल ऐसे पूछें जिससे पता चले कि आप लॉजिक आ, समझते हैं कि नहीं, आप नंबर समझते हैं कि नहीं समझते हैं। दूसरी बात यह है कि आप ये भी साथ साथ देखें कि इसमें जो ऑप्शनल पेप, ऑप्शनल पेपर्स हैं उनकी वेटेज बहुत कम हो गई है। पहले हमारे ज़माने में ऑप्शनल पेपर्स की वेटेज सेवेंटी परसेंट होती थी, तो हमने हम बहुत अच्छे थे मैथमेटिक्स में, हमने
हम्म। क्योंकि आप आपके चॉइस का सब्जेक्ट मिल जाता था और आप ऑप्शनल पेपर लेके पाली से भी, संस्कृत से भी, हिंदी से भी या किसी भी सब्जेक्ट से हाईएस्ट नंबर हासिल कर सकते थे।
हमारे सब जी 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 कमेटी ने कमेटी ने तय किया कि हो ये रहा था 2008 तक कि लोगों को लगा कि भाई पाली ले लो, पाली में बहुत कम बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, पाली पढ़ ली, किसी ने अरेबिक ले ली, किसी ने सोचा कि भाई इंटरनेशनल लॉ पढ़ लो, दो किताबें पढ़नी पड़ेंगी, हम रट, रट लेंगे और पास हो जाएंगे। इसलिए तय किया गया कि जो जनरल कॉम्प्रिहेंशन है, जनरल स्टडीज़ हैं, इकोनॉमिक्स है, current affairs है, इसकी नॉलेज होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली बहुत ही इनइक्वालिटी बढ़ती चली जा रही है
आज में
अब एक सवाल जो इन्होंने बेहद महत्वपूर्ण जवाब दिया वो
जो स्ट्रक्चरल।
जी मैं थोड़ा सा
बताइए कि जो जो रिजर्वेशन के थ्रू भी बच्चे आ रहे हैं वो भी अंग्रेजी ही मीडियम के ज्यादातर आ रहे हैं, उसमें भी इंग्लिश मीडियम के लोग नहीं आ रहे हैं।
जो फर्स्ट जनरेशन जो फर्स्ट जनरेशन के हैं वो इंग्लिश मीडियम से नहीं है। सतीश चंद्रा कमेटी ने इसके बारे में विस्तार में लिखा हुआ है। सेकंड थर्ड जनरेशन वाले इंग्लिश मीडियम से आते हैं, गांव के बच्चे नहीं आते हैं। जो एक रिजर्वेशन से आईएएस बन जाएगा वो गांव में क्यों रहेगा, उसके बच्चे अच्छे स्कूल से क्यों नहीं पढ़ेंगे? तो बेसिक सी बात है। सर ने कहा कि पाली और लिटरेचर लेते थे, पहली बात तो ये मेंस की बात है, prelims की बात ही नहीं है, अभी झगड़ा prelims का चल रहा है। दूसरी बात, लॉजिक होना चाहिए, नंबर्स होने चाहिए, इसमें क्या दिक्कत है? एक मैनेजर को और एक आईएएस को अगर लॉजिक नंबर्स ही चाहिए तो उन दोनों में अंतर क्या है? ज़्यादा ज़रूरत किस बात की है? के एस चेलम साहब ने हिंदू में लिखा, एम्पैथी की ज़रूरत है, सोशल इंटेलिजेंस की ज़रूरत है, सोशल अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है। आप उसके क्वेश्चन अस्सी में से छः पूछते हैं, रीजनिंग ज़्यादा पूछते हैं, मैथ ज़्यादा पूछते हैं, इंग्लिश ज़्यादा पूछते हैं। अगर इंग्लिश इतना ही
तो
इंग्लिश के तो
ज़रूरी है,
आठ नंबर हैं, आठ नंबर हैं।
बीस ही सवाल पूछ रहे हैं ना, दस, दस बीस सवाल ही तो, बीस ही नंबर के तो सवाल पूछ रहे हैं इंग्लिश के।
अगर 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 उसको इंग्लिश चाहिए, इंग्लिश चाहिए इसमें कोई डाउट नहीं, अगर इंग्लिश चाहिए, क्या उसको भारतीय भाषा नहीं चाहिए?
हाँ।
आईएएस बनने के बाद ज़िंदगी भर वो जिस स्टेट में रहता है, उत्तर प्रदेश में किसी भी राज्य का आदमी आएगा, ज़िंदगी भर हिंदी में काम करना पड़ेगा उसको, बंगाल में जाएगा बांग्ला में करना पड़ेगा, पूरी लाइफ में एक दिन भी इंग्लिश यूज नहीं करेगा अगर डेपुटेशन पर नहीं जाता है तो।
हम्म।
आप वो लैंग्वेज नहीं पूछ रहे।
लेकिन आईएएस ऑफिसर बन के केवल बंगाल में ही क्यों रहेगा, उसे तो पूरे देश में जाना पड़ सकता है।
जनरली तैंतीस साल की नौकरी में, तैंतीस साल की नौकरी में अगर डेपुटेशन पर नहीं जाता है तो तैंतीस के तैंतीस साल बंगाल में गुजारेगा। बहुत हुआ डेपुटेशन तीन साल पाँच साल और कितना चला जाएगा। और हम कब कह रहे हैं कि आप उसको मत भेजिए, आप उसको भेजिए, वहाँ टेस्ट कीजिए, जिसकी इंग्लिश अच्छी है उसको भेजिए। और जो आदमी आईएएस बनने के बाद एक साल होते होते बांग्ला सीख सकता है, तमिल सीख सकता है, एक वही बच्चा जो इंग्लिश क्वालिफाइंग एग्जाम पास करके आया है मेंस में, क्या वो अंग्रेजी में अभ्यस्त नहीं हो सकता?
तो अब आप ये बताइए, अब देखिए ये, ये मुद्दा तो बार-बार होता रहा। अब ये बताइए कि जो सरकार ने समाधान निकालने की कोशिश की है उस समाधान से न छात्र संतुष्ट हैं, न विपक्षी दल संतुष्ट हैं, न पॉलिट-, न कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी संतुष्ट है।
सरकार, देखिए दो दो बातें हैं,
अब ये मुझे बताइए, अब ये मुद्दा जो है यहाँ से बढ़कर भारतीय भाषाओं की लड़ाई के रूप में तब्दील होता जा रहा है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
केवल दो बातें हैं। मैं देखिए केवल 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 दो बातें हैं। पहली बात, सरकार से नौ दस मांगे की गई थी, उनमें से एक मांग मानी है, बाकी कोई नहीं मानी है। मेन एग्जाम में तीन चार प्रॉब्लम्स थी, उस पर बात ही नहीं की है। जैसे मॉडल आंसर्स केवल इंग्लिश में है, इस पर बात ही नहीं की है।
नहीं नहीं, सरकार ने क्यों नहीं बात की उसका, उसकी वजह मैं बताती हूँ। दिव्यकीर्ति जी, जब सरकार के पास ये सवाल आया, ये उन्होंने कहा कि वर्मा कमेटी अपनी रिपोर्ट दे देगी और उस वर्मा कमेटी की रिपोर्ट के आधार पे हम जवाब देंगे।
गलत बात है, गलत बात है।
वर्मा कमेटी की रिपोर्ट, वर्मा कमेटी को रिपोर्ट बनानी थी उस उस हाई कोर्ट के निर्देश पर जिसमें अंग्रेजी भाषा के सवाल पूछे जाने को लेकर और जो जी, जी
वर्मा कमेटी वर्मा कमेटी मेरे पास पूरा, अमृता मेरे पास पूरा जजमेंट है हाई कोर्ट का यहीं पर। वो कमेटी दीनाथ बत्रा केस में केवल इन आठ क्वेश्चंस की बात थी।
जी
हाई कोर्ट का जजमेंट सिर्फ ये था, आप जजमेंट को पढ़िए।
हाँ।
पैरा उनतीस में हाई कोर्ट साफ कह रहे हैं कि यूपीएससी ने गलत किया है।
हाँ।
पैरा तीस में कह रहे हैं कि हम इंटरवीन नहीं करेंगे। इकतीस में कह रहा है कि हम आपको डायरेक्शन देते हैं कि कमेटी बनाइए उन आठ सवालों के बारे में। वो कमेटी केवल,
तो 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 जो सरकार ने हल निकाला है वो उन्हीं आठ सवालों के हिसाब से निकाला है।
सरकार ने केवल आठ सवालों पर हल निकाला, वो उस केस की बात है।
देखिए, पहली बात तो ये,
सरकार से जो डिमांड की गई है वो केवल आठ सवाल की नहीं थी।
इसका मतलब यह है कि सरकार कहीं ना कहीं छात्रों के साथ एक तरह से जो उनकी समस्या है उनको नहीं देख रही है, अभी भी
सुनी नहीं रही है,
एक
नहीं सुन रही है।
इंटरव्यू की बात नहीं सुन रही, मेंस की बात नहीं सुन रही, प्रीलिम्स की डेट पोस्टपोन करने की बात नहीं सुन रही।
बात ये भी ध्यान, एक बात ये भी ध्यान रखना चाहिए कि देखिए, जब एक लड़का,
मैं मैं एक इसका जवाब एक बार जरा संबित से ले लेती हूँ। संबित, दिव्यकीर्ति का ये आरोप है कि सरकार आ, सरकार उन मुद्दों को नहीं देख रही है और उन सवालों को नहीं सुन रही है जिन सवालों को लेकर आंदोलन चल रहा है। सरकार ने जो
देखिए, दो तीन बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जो समझना आवश्यक है। सरकार ने जो मुद्दा उठाया है, सरकार ने जो निर्णय लिया है, मैं उसे एक बैलेंसिंग एक्ट के रूप में देखता हूं। जिस प्रकार से कुछ दिनों से ये पूरा विषय एक लैंग्वेज का विषय बनता जा रहा था, सरकार को यह भी डर था कि 1960 के दशक में जिस प्रकार से एक लैंग्वेज वॉर पूरे हिंदुस्तान में हो गया था, कहीं उस प्रकार का एक स्नोबॉल न हो जाए, इसलिए अंततः सरकार को जल्दी से जल्दी एक निर्णय लेना पड़ा। दूसरा महत्वपूर्ण विषय है, अगर सपोज अब मान लेते हैं कि सीसैट को हमने स्क्रैप कर दिया होता तो क्या लिटिगेशंस नहीं होते? इतने लिटिगेशंस हो जाते कि 24 अगस्त को जो प्रीलिम्स एग्जाम होने वाले हैं शायद वो स्टे हो जाते। तो सभी विषयों को ध्यान में रखते हुए बैलेंसिंग। और थर्ड जो महत्वपूर्ण विषय था, क्या इंग्लिश महत्वपूर्ण है या नहीं, इसलिए आप देखिए दोनों हिंदी, इंग्लिश और वर्नाक्युलर लैंग्वेज में क्वालिफाइंग एग्जाम्स है, वो अभी भी हैं, आप उसको देख के आइए।
एक बात मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तन नहीं होना चाहिए, क्योंकि 18 साल की एज में आज लड़का तय करता है कि मुझे आईएएस में बैठना है और पच्चीस सात आठ साल मिलते हैं। अगर हम बार बार चेंज करते रहेंगे पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन तो बहुत दिक्कत होती है। इसलिए मैं समझता हूँ कि जब तक हम ये ना सम, हमको ये ना लगे कि जो सर्विसेज की रिक्वायरमेंट है वो ये जो सवाल पूछे जा रहे हैं इनसे मैच नहीं करती है, तब तो अलग बात है। लेकिन अगर हमने कमेटी ने तय किया कि जिस बारह तेरह जो सर्विसेज मेन सर्विसेज हैं उनकी रिक्वायरमेंट देखते हुए ये सवाल पूछे पूछे जाना चाहिए।
लेकिन ये आप अपने बगल में बैठे दिव्यकीर्ति को नहीं संतुष्ट कर पा रहे हैं तो आप कैसे दूसरों को और छात्रों को ये संतुष्ट करेंगे कि आप वही सवाल।
ऑप्शनल जी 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 जी। देखिए ऐसा है ना, इसलिए कि इसलिए अन्याय हो रहा है, मैं जानता हूँ अन्याय हो रहा है।
हाँ हाँ, लेकिन
अब मान रहे हैं तो फिर
हमने जो
अन्याय किस लेवल पे हो रहा है?
<laughs> जब मान ही लिया आपने
माना, हम जो मानते हैं,
हाँ
तो चेंज कीजिए उसको फिर।
देखिए अन्याय का मतलब अन्याय के चेंज करने का तरीका ये है कि एजुकेशन क्वालिटी बड़ा अच्छी अच्छी करनी पड़ेगी आपको।
जी,
और तब तक ये लोग अन्याय झेलते रहें।
उसके अलावा उसके अलावा कोई इलाज नहीं है इसका।
ये ये गिनी पिग हैं, ये गिनी पिग हैं, आप इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे,
देखिए वो तो गरीब गरीब लोगों का देख, गरीब लोगों के साथ ऐसा हमें हर जगह इतना अन्याय होता है।
इसका मतलब एक्सपेरिमेंट होना ठीक है, आप कह रहे हैं साफ साफ।
इस पर मैं तो साफ साफ कह रहा हूँ कि एक बार कमेटी ने ये तय कर दिया,
आप ये बताइए कि फिजिकल फिटनेस भी जरूरी है आईएएस के लिए, पहले क्यों नहीं करवाते प्रीलिम्स से पहले उसको, एंड में क्यों करवाते हैं?
क्या इंग्लिश का टेस्ट एंड में नहीं हो सकता?
हम्म।
prelims में करते ही सेवेंटी परसेंट मेंस में नहीं दे सकते। आप उसको एंड में कर लीजिए, हटा दीजिए वहां पर उनको। लॉजिक रीजनिंग से किसने मना किया?
हम्म।
संबित जी कह रहे हैं कि मैंने बैलेंसिंग एक्ट किया है और यूपीएससी ऑटोनोमस आप बता रही हैं, ये संविधान में लेके आया हूँ। Article 309, 3012, 30, 320, 323 पढ़ लीजिए। साफ साफ लिखा है कि भारत सरकार तय करेगी सिलेबस क्या होगा और एग्जाम किस फॉर्मेट पे होगा।
देखिए
साफ लिखा हुआ है सब में।
वो जो इनइक्वालिटी, मैं एक बात आखिरी बात कहना चाहूँगा, इनइक्वालिटी जो है और जो अन्याय है उसे समाप्त करना है। और हम अगर हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि जो रिजर्व कैटेगरी के लोग आ रहे हैं वो भी इंग्लिश मीडियम के और एलिट क्लास से हैं, तो आप कर दीजिए कि हिंदी मीडियम वालों को, रीजनल मीडियम वालों के ही लिए ही पचास परसेंट रिजर्वेशन होगा। आप कर दीजिए, I
आप कर दीजिए हिंदी
नहीं,
will be very happy.
मीडियम वाले, हिंदी तमिल तेलुगु वालों को बोलिए खेती करें, आईएएस के बारे में ना सोचें, उनके
नहीं, आप ये कह रहे हैं कि अगर
नहीं
बस की बात नहीं है, अंग्रेजों का शासन है, यहाँ उनकी बात नहीं सुनी जाएगी। सीधा बोल दीजिए, ये झूठ फरेब करने की जरूरत नहीं है।
मैं आपके, आपके ये जो संविधान के सवाल,
आर्टिकल 320 में साफ लिखा है कि यूपीएससी भारत सरकार को सलाह दे सकती है। आर्टिकल 323 संविधान का कहता है कि अगर यूपीएससी की सलाह भारत सरकार नहीं मानती है तो संसद के सामने बात रखनी पड़ेगी।
हाँ।
अगर सलाह ना माने यूपीएससी की, संसद में सब पार्टियां समर्थन कर रही हैं, सरकार को क्या दिक्कत है?
नहीं, लेकिन सरकार संविधान उस, वो सं, वो संविधान संशोधन करेगी ना उसके लिए।
यही सलाह, यही सलाह कि अब एग्जाम पोस्टपोन नहीं करेंगे। नहीं, क्यों करेगी? कोई संशोधन नहीं करेगी। संविधान में लिखा हुआ है कि 320 के तहत 323 में अगर यूपीएससी की रिपोर्ट का कोई अंश सरकार नहीं मानती है तो संसद में पेश करेगी। सामान्य संकल्प है, सामान्य प्रस्ताव है। संविधान संशोधन तो बहुत टफ चीज है
आप उसको पढ़ के सुनाइए, क्योंकि जहां तक मेरी जानकारी है, मेरी जानकारी है उसके
नहीं नहीं, आप सही कह रहे हैं, नहीं आप सही कह रहे हैं, मैंने पढ़ा हुआ है। नहीं आप बिल्कुल,
मैडम, लंबा आर्टिकल है, लंबा आर्टिकल
मुताबिक अगर सरकार
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि यूपीएससी को शासन आदेश दे सकती है, ऐसा कोई ऑटोनॉमस बॉडी नहीं है जो कि यूपीएससी को उसमें लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है।
है, एकदम दे सकती है। ये एक्ट देखिए, ऑल इंडिया सर्विसेज एक्ट में लिखा हुआ है साफ साफ, मैं वो भी लाया हूं।
लेकिन, लेकिन इसके लिए इससे परिवर्तन करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप देखेंगे फिर भी इंग्लिश मीडियम के लोग आते रहेंगे, क्योंकि इस अंग्रेजी का सवाल नहीं है, अंग्रेजी का सवाल नहीं है, अंग्रेजी सवाल नहीं, सवाल इस बात का है कि आप देखेंगे जब ये नहीं, ये, ये जब चेंजेस नहीं हुए थे, मैं तो डायरेक्टर था 92 से 96 तक, आप देखेंगे 70% लड़के जो थे इंजीनियर्स,
सर, इंग्लिश मीडियम से किसी को दिक्कत नहीं है, उनको आना चाहिए, उनको आना चाहिए। डिस्क्रिमिनेशन से दिक्कत है।
लाल बहादुर एकेडमी की, आईएएस एकेडमी के, जी
जी लाल बहादुर जी एज अकेडमी का 70% लड़के इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के थे। क्यों? क्योंकि आज हुई रहा है कि जो अच्छे बच्चे होते हैं पढ़ने में, they want to become engineers, उसमें चले आते हैं, वो आ जाते हैं।
अमृता, हमें ना इंग्लिश से दिक्कत है ना इंजीनियरिंग से दिक्कत है।
और जो खराब बच्चे होते हैं, जो पढ़ने में अच्छे नहीं होते, वो फिलोसफी पढ़ते हैं।
हम वेलकम करते हैं, इंग्लिश वाले हैं, इंजीनियर्स हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं, हमें डिस्क्रिमिनेशन से दिक्कत है।
नहीं नहीं नहीं, लेकिन दिव्य सवाल ये नहीं है, सवाल ये नहीं है कि इंग्लिश और हिंदी।
और इंग्लिश मीडियम के भी जो कई लोग समझते हैं इस बात को।
देखिए आपके उसी बिहार यूपी से तमाम बच्चे, मैं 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 जो हिंदी वाले लोग जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, उन्हीं
नहीं, मैं यूपी बिहार से, मैं हरियाणा से हूँ। हाँ, तमिलनाडु में भी हो रहा है, आंध्र प्रदेश में भी, मध्य प्रदेश में भी, राजस्थान में भी, उत्तराखंड में भी, सब जगह हो
ओवर रिप्रेजेंटेशन है आज देखिए,
वो वो ये सब हिंदी बेल्ट वाले, मैक्सिमम हिंदी बेल्ट वाले लोग हैं,
रहा है। तमिलनाडु, चेन्नई कैसे, हैदराबाद।
लेकिन आप देखेंगे
मैक्सिमम हिंदी बेल्ट वाले लोग हैं जो यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं और जो पार्लियामेंट में जि, जिस तरह की आवाज गूंज रही है उसमें जरूर है कि आज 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 जो है आप लोगों की आज आज आप लोगों की लड़ाई भाषाई लड़ाई में तब्दील होती हुई दिख रही है, लेकिन जो मुद्दा उठाया गया वो ज्यादा हिंदी वालों की तरफ से उठाया गया।
आज कनी कनिमोई, आज कनिमोई ने बात रखी, सीपीएम डी राजा।
बात ये नहीं है कि अब ये भाषा की लड़ाई है, बात ये है कि इसका हम, हमारे देश में आईएएस बनने के लिए, देश की सर्वोत्तम नौकरी करने के लिए क्या बेसिक नॉलेज नहीं होना चाहिए?
आप आप कौन मना, मैं आपको दस बार कह चुका हूं, मैं
और आप जो कह रहे हैं, अगर, अगर वहां का बच्चा, अगर, अगर यूपी, बिहार या हरियाणा या आंध्र प्रदेश का बच्चा अपने माध्यम में पढ़ाई करके इंजीनियर बन सकता है, मैनेजमेंट में आ सकता है, तो फिर वो आईएएस क्यों नहीं क्वालिफाई कर सकता है?
इंजीनियर बनने के लिए लैंग्वेज की, इंजीनियर बनने के लिए लैंग्वेज की प्रोफिशिएंसी बहुत कम चाहिए और आईएएस बनने के लिए मेंस के आठ पेपर में इंग्लिश में लिखने में जान निकल जाती है, इतना मुश्किल होता है। हम इतना ही तो कह रहे हैं।
लेकिन प्रॉब्लम तो इनिशियल है, प्रिलिमिनरी एग्जाम में है,
इंग्लिश का टेस्ट, अमृता, इंग्लिश का टेस्ट 1979 से हमेशा होता है। एक भी आईएएस इंग्लिश पास किए बिना आईएएस नहीं बनता है, हमेशा से होता है। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि इसको prelims में क्यों इंट्रोड्यूस करते हो, भेदभाव क्यों करते हो, और करना है तो इंग्लिश के साथ भारतीय भाषा को भी रख दो, केवल एक को क्यों रखते हैं?
तो प्रीलिम से हटा दिया इंग्लिश।
तो prelims से हट जवाब मिल गया, इंग्लिश हटा दिया।
और ट्रांसलेशन इंग्लिश से हिंदी, ट्रांसलेशंस के 40 क्वेश्चन 80 नंबर हिंदी से इंग्लिश से हिंदी में क्यों है? हिंदी में इंडिपेंडेंट पैसेज क्यों नहीं आ सकता उसके बदले? ऐसे ऐसे ट्रांसलेशन से समझ में नहीं आते हैं।
आपके पास अगर जब अगर कोई उदाहरण हो तो दीजिए, क्योंकि हमारे
आप, आप अगर पढ़ के दिखाएं,
नहीं,
पास तो जो अंग्रेजी के
लीजिए,
ट्रांसलेशन के वो तो ऑपरेशनल
सवाल का पेपर है
ये
प्रॉब्लम है।
वो, वो आप देखेंगे तो मतलब मैं छठी सातवीं का क्वेश्चन है, मैं कहिए तो अपने दर्शकों को पढ़ के सुनाऊं,
आप नहीं समझ रहे, ये इंग्लिश के सवाल हैं, उसमें तो ट्रांसलेशन का सवाल ही नहीं है। ट्रांसलेशन वाला ये है, ये पढ़ी ना आप, पढ़ी दोनों भाषाओं में।
आप पढ़ के दिखाए।
आपने नहीं, एक बात और बता दूं आपको, एक फैक्ट बता दूं आपको कि आई एक एक मिनट एक मिनट आईएएस में इस समय यूपी और बिहार का ओवर रिप्रेजेंटेशन है, ये बात सही है, लेकिन यूपी बिहार से वो लड़के आते हैं जो इंग्लिश मीडियम से गए हुए हैं, लेकिन उनका ओवर रिप्रेजेंटेशन है।
मैं एक वाक्य पढ़ता हूं, आप बताइए इसका मतलब क्या है। एक वाक्य सर मैं बोल देता हूं, एक वाक्य सुन लीजिए केवल, हर मीडियम से होंगे।
ये नहीं है कि पहले सिक्सटीज तक होता ये था कि तमिलनाडु से या आंध्र से लोग आया करते थे। आज हालत ये हिंदुस्तान में है कि आईएएस में और सर्विस सर्विस में बैकवर्ड स्टेट्स का ओवर रिप्रेजेंटेशन है। इसीलिए बैकवर्ड स्टेट्स ने कभी ये डिमांड नहीं किया कि हमारे लिए आप रिजर्वेशन करिए। पाकिस्तान में है, सिंध, सिंधियों के लिए है, बलूचियों के लिए है, पठान्स के लिए है, क्योंकि वहाँ से लोग नहीं आएंगे, पंजाबीज आ जाएंगे।
मैं दो चार वाक्य पढ़ता हूं ट्रांसलेशन वाले,
इंडिया में कभी नहीं किया गया क्योंकि ओवर रिप्रेजेंटेशन है इन स्टेट्स का।
दो चार वाक्य पढ़ देता हूं, आप बताइए।
और अगर उसको रैशनलाइज करने की कोशिश हो रही है तो इतना विरोध हो रहा है। खैर जी,
आप तीन चार वाक्य पढ़ लीजिए। कीटों की आंतर प्रजनन दर ठेठ रूप से बहुत अधिक होती है, अतः एक इसमें आंतर प्रजनन दर पहले आप बताइए क्या है। दूसरा एक वाक्य, संधिपाद कीटों के प्रत्येक कुल जिसमें द्विपंखी तथा भृंग शलभ कुटकी सम्मिलित हैं।
देखिए एक दिव्य कीर्ति, एक, एक बात बताइए, अगर वो अंग्रेजी नहीं समझती हैं, अगर वो हिंदी ही समझते हैं, तो फिर क्या ये उन
नहीं, हिंदी की ट्रांसलेशन गलत है। मतलब बहुत ही देखिए, एक ट्रांसलेशन ये था कि सवाल था स्टील प्लांट, उन्होंने कहा लौ पौधा।
ठीक ट्रांसलेशन कर दीजिए ना, ठीक ट्रांसलेशन कर दीजिए, क्या दिक्कत है?
अब देखिए ऐसी गलतियां तो हैं।
नहीं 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 नहीं, लेकिन उसका प्रूफ कहीं नहीं मिला
नहीं, सुनने सुनने
नहीं नहीं,
सक्सेना जी, उसका प्रूफ
में
प्रूफ आपको मिल, प्रूफ मिल जाएगा, उसका प्रूफ मिल जाएगा।
कहीं नहीं मिला मुझे। मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश की, वो उसका कोई प्रूफ नहीं मिला।
अच्छा जी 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 जी
मैंने कई सारे आईएएस के पेपर निकाल के देखे, लॉ पौधा, पौधा और गोली कंप्यूटर मुझे नहीं मिला।
नहीं नहीं नहीं, आपने सिर्फ पाँच मिनट का समय दिया, थोड़ा समय दीजिए, सारे प्रूफ आपको मिल जाएंगे। आपने सिर्फ पाँच मिनट का टाइम
नहीं, वो
नहीं, हम, हम,
दिया पता करने के
देखिए
हम प्रूफ चाहते ही
लिए।
ये पॉलिसी का इशू नहीं है, ये तो ऑपरेशन का इशू है।
नहीं है दिव्य, हम ये चाहते हैं कि असल में अब इसका समाधान कैसे निकाला जाए।
समाधान सिंपल है, आप prelims को लैंग्वेज न्यूट्रल बना दीजिए। आपको आईएएस का एप्टीट्यूड देखना है ना, एक आईएएस के लिए, एक आईएएस के लिए ज़्यादा अच्छा क्या होगा कि उसमें सोशल स्किल्स हों, सोशल अंडरस्टैंडिंग हो, एम्पैथी हो, या केवल रीजनिंग और मैथ्स हो।
तो लैंग्वेज न्यूट्रल बनाने की तो बात कही जा रही है।
तो सो, सोशल अंडरस्टैंडिंग, सोशल स्किल को ही तो टेस्ट करने के लिए ये सी सेट लागू किया गया, यही तो ये कह रहे हैं।
अब उन सब के सवाल नहीं पूछते। और और कॉम्प्रिहेंशन अस्सी अस्सी वो कैसे किया गया वो देखिए ना, उस कमेटी में कौन कौन लोग थे। एस के खन्ना कमेटी, एक मेंबर आईआईटी के आदमी, मतलब वो ऑल इंडिया टेक्निकल एजुकेशन के हेड थे। फिर जो कमेटी बनी तीन मेंबर्स की, उसमें आईआईटी के लोग हैं। डीपी अग्रवाल साहब खुद आईआईटी के आदमी हैं, आईआईटी में प्रोफेसर रह चुके हैं। जब सारे आईआईटी के लोग मिलकर सब कुछ बनाएंगे तो रिजल्ट क्या आएगा?
आप तो नहीं है आईआईटी,
हमारी,
इसका क्या जवाब है?
आप तो नहीं है।
हमारी, हमारी कमेटी में मिस्टर अलग थे चेयरमैन, जो कि इकोनॉमिस्ट हैं।
अलग साहब, दो हज़ार इक्कीस, वो दो हज़ार ईस्वी की बात है।
हाँ, आ, आ, वो जो कि थे।
मैं एक सवाल, आखिरी सवाल मृदुला जी आपसे करना चाहती हूँ। अ, अभी भी ये संघर्ष चल रहा है कि सवाल किस तरह के पूछे जाएं, अभी भी ये संघर्ष चल रहा है कि, अ, पैटर्न क्या हो और आखिर हम अपने, अ, भा-, भावी आईएएस से किस तरह की उम्मीद करते हैं।
नहीं है, पर इसको हमें यूपीएससी पे छोड़ना चाहिए, पोलिटिसाइजेशन नहीं होना
साथ ही जी मैं एक बात
आप कह रही हैं
चाहिए।
कहना चाहूँगा,
तीन, तीन, तीन साल तक, तीन साल तक यूपीएससी ने खुद क्यों नहीं चेक किया इस चीज़ को कि ट्रांसलेशंस में और मेंस में इंटरव्यू में इतने दिक्कतें हो रही हैं?
पोलिटिसाइजेशन नहीं होना चाहिए, आप क्या चाहते हैं?
अगर उन पे छोड़ देंगे तो हम क्या करेंगे? इसका मतलब वो गिनी पिग, वो गिनी पिग समझेंगे।
इसका मतलब आप कह रहे हैं कि आप, आप कह रहे हैं कि संसद के जरिए इसका हल निकाला जा सकता है।
मैं मैं
एकदम संसद सबसे बड़ी संस्था है।
आप क्या चाहते
अंत में कहना चाहूँगा कि जो रीजनल मीडियम के लोग हैं, जिसमें हिंदी हो चाहे मराठी हो तेलुगु हो, उनके लिए रिजर्वेशन होना चाहिए।
रिजर्वेशन।